ठीक है तो आपको maths की class जो लगी है वो आप पहले अच्छे से देख लो क्या-क्या देखना है उसमें आपको percentage देखना है ठीक है उसके बाद से average देखना है और ratio देखना है ये तीन चेप्टर आपको बहुत अच्छे से maths में आएगा तभी आपको ये समझ में आएगा otherwise नहीं आएगा स्सी जीडी का बैच अभी स्सी जीडी का बैच नहीं अभी जो बैच चला है वही चलेगा वंदना जी गुड इवनिंग सुनील जी गुड इवनिंग सभी का स्वागत है तो सुरुवात करते हैं हम लोग हमारा जो पहला question है टेबुलर डी आई का कुछ आपका इस question होंगे एकदम साधारन सा question है यहां पर आपका टेबल दिया हुआ है और यहां पर एक डेटा दिया हुआ है टेबल में डेटा दिया गया है टेस्ट नंबर दो के लाइन ग्राफ में हावा नहीं लग रही है अच्छा ठीक है मैं देखता हूँ उसी को किसी दिन मैं solve करा दूँगा प्रेक्टिस सेशन में वही solve करा दिया जाएगा और और यहां पर यहां क्लियर दिख रहा है फिगर क्लियर दिख रहा है यहां क्या बोला तालिका पांच अलग अलग स्कूल में उन छात्रों के प्रतिसत को दर्साता है जिन्हें टैब मिला है जिन्हें टैब नहीं मिला है ठीक है टैबलेट की बात किया जा रहा है कि जिन्हें टैबलेट मिला है और जिन्हें नहीं मिला है दो यहाँ पर डेटा है और यहाँ पर आपके स्कूल में कितने छात् स्कूल है भी ए बेडैंट की संख्या कितनी दे दी गई है 12400 जी गुड इवनिंग स्वागत है सुनेल जी स्वागत है सभी कापिरिंस जी बुड एसी में कोश्चन आपके तीन question आएंगे, 3 question chances हैं आपके यहां से पूछे जाएंगे ESI वाले 3 question वो भी कोई जरूरी नहीं है कि tabular ही आए वो कोई भी graph आ सकता है कोई भी graph या tabular में से कोई भी DI आ सकता है 3 question का safe voltage है PT वालों के लिए 20 question का है जिसका 10 question cover हो चुका है बाकी 10 question इस 3 दिनों में cover हो जाएगा, तो आपका DI का portion खतम हो जाएगा 3 दिन class में इसी week में पूरा DI syllabus complete, अब उसके बाद से हम practice करेंगे, बीच बीच में ठीक है, बीच बीच में जो class होगी वो DI पर practice होगा question आप से क्या बोला है, school A, C, E में चात्रों की कुल संख्या ठीक है, कितनी हैं जिनोंने उनकी school से tab नहीं मिला है कौन से चात्रों का बताना है आपको सत्यम जी रादे रादे ऐसे A, C और E A C और E, ये जो आपके school है, इनमें उन चात्रों की कुल संख्या बताना है जिनको क्या नहीं मिला है tablet नहीं मिला है, तो कौन सवला हो जाएगा, ये हो जाएगा ये चात्रों का प्रतिसाद जिन्हें tab नहीं मिला है, तो सबसे पहला काम क्या करोगे, कि total number of student निकालोगे, वो कैसे निकालोगे देखो total number of student तो दिया है अब total यह किसमे दिया, यह पाँचों विद्याले में कितने हैं, 12,400 स्टूडेंट है, तो A वाले में कितने स्टूडेंट होंगे, A वाले में कितने होंगे, यहां लिखा है न, school में कुल छात्रों का प्रतिसत 12 है, तो A वाले में अगर आप निकालते हो, किसका किसका answer आ गया तो यहां से कट जाएंगे तो यह कितना हो जाएगा 1,2,4,0 ठीक है 10 और 2,4 को 8,2,2,4 और 2,1,2 तो 8,4,4,8,2,2,4,1 1488 टोटल स्टुडेंट A के हो जाएंगे इतना तो निकाल लोगे 1488 कोई प्रात्मिक्ता नहीं दी जाएगी ओ लेबल वालो को ठीक है यह मेरे पेन का कलर क्लियर हो रहा है कि नहीं आप लोगों को अच्छा चेंज कर लें चलो चेंज कर लिया चेंज कर लिया यहां पर कुछ नहीं 12% of क्या निकाला गया है 12% of 12,400 का तो यहां पर A में आपके क्या जाएंगे टोटल स्टूडेंट आ जाएंगे लेकिन हम उन स्टूडेंटों को निकालना है जिन्हें टेबलेट नहीं मिला वो कितना है 62.5% है तो अब इसका 1488 आया है इसका कितना परसेंट निकालोगे 62.5% निकालोगे तो यह कितना हो जाएगा इसका 62.5% निकालोगे किसी का अंसर आया अभी तक नहीं आया है चलो देखते हैं तो यह आपका कितना हो जाएगा इसमें 1488 का 62.5% निकालोगे तो 930 आपका एप्रोक्स आएगा 930 आपका आएगा राजकरन जी गुड इवनिंग श्वागत है तो 930 आपका यह आगया यह A में वो स्टूडेंट हैं जिन्हें टेबलेट नहीं मिला है और इसको छोटा करते हैं थोड़ा सा अब देखो अब हम लोग किसमें निकालेंगे B वालों को निकालेंगे B में टोटल B नहीं चाहिए हमें C चाहिए हमें C चाहिए तो C वाले में कितना है 30% है 30% आफ किसका निकालेंगे 30% आफ 12,400 तो इससे क्या आजाएगा हमें B में कितने चात्र हैं तो अगर 30 का आपका परसेंटेज निकालोगे तो यह यह कट गया और यहां से को लोगा 3,4,12,3,2,6,1,7 और 3 एक कम 3,7,2,0 3,7,2,0 आपका क्या आजाएगा यहां पर टोटल स्टूडेंट आजाएगा B में स्वरी C में अब इसमें कि आपको 80% निकालना क्योंकि 80% लोगों को क्या नहीं मिला है टेबलेट नहीं मिला है तो 37,20 का 80% कितना हो जाएगा इसका जल्दी से बताओ तो यह 0 यहां से कड़ गया एक 0 यहां से कड़ गया तो 8 दुनी 16,last में 6 होगा तो कितना आजाएगा सर कंप्यूटर में boolean algebra समझ नहीं आ रहा है सर क्या करें क्या उसमें दिक्कत आ रही है लेक्चर देखो एक बार उसमें तो सिफ law है basics law है मैंने questions भी करा है कि questions कैसे आता है उसे एक बार देखो दो तीन बार देखो जो notes दिया उसको देखो कि कैसे होता उसे रटना ही है आपके formula को ठीक है तो रटके उसे देखना है आपको कि कितना उसमें आप gain कर ले जाते हो ठीक है 2976 2976 आपका total इसमें student हो जाएंगे जिने tablet नहीं मिला है अब last में कौन सा है E वाला है E का कितना percent है 20% तो 20% of किसका 12400 फिर इसका कितना percent जिनको tablet नहीं मिला 40% ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा यहां से आपका total कितना answer आजाएगा यह आपका यहां से cancel हो गया यह आपके 0 बचे है यह यहां से cancel 4 दूनी 8 into 124 कर दो यहां से आपके E में total आपके निकल आएंगे कितने आजाएंगे 992 हो जाएंगे ठीक है 992 आपका 8.32, 8.16, 3.19 और 8.19, 992 आपका ठीक है पूरा हो जाएगा तो यह 992 यह 2976 और यह कितना था यहां पर 930 इन सब को जोड़ दो कितको किसको 930 प्लस 2976 प्लस 992 इन सब को जोड़ दोगे तो 6, 2, 8 last में 8 होना चाहिए option में last में 8 होना चाहिए sum में 8 है अब बताओ अब क्या करोगे 9, 7, 16 और 16 तो 6 होना चाहिए देखो second digit आपके कितनी होनी चाहिए यहां पर 6, 2, 8 आपके बाद से second digit 9, 7, 16, 16, 16, 16, 19 9 होनी चाहिए second digit आपके 9 होनी चाहिए और 2 में है यह option cancel यह option cancel यह आपका बचा ठीक है उसके बाद से आपका देखो उसके बाद से 9, 9, 18 18, 27, 21 28 आपका कौन सा हो जाएगा 48 4896 ठीक है तो यह वाला आज जाएगा 4896 कहा है 4898 4898 4898 4898 C answer clear हो जाएगा क्योंकि 96 तो कि यहां तक तो हमें मिली रहा था 98 उसके बाद से हमारा 8 हो जाएगा क्योंकि 27 वो हुआ एक कहरी थार्ट डिजिट हमारा 8 होगा 898 वाला हमारा answer हो जाएगा C हमारा correct हो जाएगा अभी दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है तुम लोगों को quality थोड़ा बढ़ा लो क्योंकि DI का question लंबा होता है PPT में और board पे जितना हो सकता है उतना ही आपको दिखाया जा सकता है अगला question इसी में है इसको भी देख लो School E में छात्रों की संख्या जिने टैब नहीं मिला है और School C में छात्रों की संख्या जिने टैब मिला है के बीच संबंदित अनुपात क्या है तो अब अनुपात बताना है आपको तो इसका अंसर बताओ तब तक मैं इसे delete कर लेते हैं ठीक है अब जल्दी से बताओ इसका अंसर बताओ School E में छात्रों की संख्या जिने टैब नहीं मिला है और School C में छात्रों की संख्या जिने टैब नहीं मिला है के बीच संबंदित अनुपात क्या होगा जल्दी से बताओ इसका क्या होगा D होगा SP सिंग जी D बता रहे हैं और देखते हैं कौन किसका आता है और किसी का अभी SP सिंग का आया D तो देखते हैं कौन सही होता है D होगा या क्या होगा अब बोला स्कूल E में छातरों की संख्या जिने टैब नहीं मिला है ठीक है टैब नहीं मिला है वो कौन से हैं ये वाले हैं E में ठीक है E में टैब नहीं मिला वो कौन है 40% है तो देखो दो चीजी ध्यान रखना 12400 तो सम में constant रहेगा लिखेंगे 12400 का 20% तो ये total E में आ जाएंगे कितने student हैं उसका 40% कर देंगे तो वो हमें आ जाएंगा क्या जिने आपको क्या नहीं मिला है टैबलेट नहीं मिला है तो E में उनका हो जाएगा जिने टैबलेट नहीं मिला है रेशियो की बात है ठीक है तो नीचे कौन सा आ जाएगा जिससे बोला गया किससे बोला गया चात्रों की संख्या जिने टैब मिला है तो जिने टैब मिला है C में वो कितने हैं 20% तो पहले तो 30% 12400 का 30% तो टोटल student हो जाएंगे C में और जिने टैबलेट मिला वो कितने हैं 20% है तो इसका 20% हो जाएगा तो अब देखो ये चीज तो common है, ये cut जाएगा, ये भी जो आपके नीचे 00 है, ये सब cut जाएगे, तो 20 गुड़े 40 या और 30 गुड़े 20 का ये ratio होगा, तो ये 0, ये 0, ये 0, ये 0, कट गया, 4 दो नी 8, upon 6 होगा, और ये cancel करोगे, तो 24 को 8 और 23 चे, 4 ratio 3 आपका क्या हो का answer हो जाएगा, तो 4 ratio 3 answer होगा, C correct होगा न, D कैसे होगा, D कैसे होगा, C होगा या D होगा, C होगा न, तो तुक्का मार दियो क्या, SP जी, अगले question पर बढ़े हैं, तो C answer आपका correct होगा, अगला question देखो, बोला, school B, C और E में छात्रों की आउसत संख्या क्या है, किसमें किसमें B, C और E में आपको क्या बताना है, आउसत संख्या बताना है छात्रों की, छात्रों की आउसत संख्या बताना है, तो पहले तो आप निकालो, कि total student कितने होंगे, कि सी होगा इसका किसका अंसर इसका सी अंसर होगा जल्दी से बताइए इसका अंसर क्या होगा एक तिस सो होगा अच्छा चलो देखते हैं प्रदीप कांसर आ चुका है एक तिस सो बी सी और ई को देखें तो बी सी और ई यहां पर है 25 परसेंट हमें निकालना है किसका 25 परसेंट टोटल कितना है 12,400 का 25 परसेंट आपका यह हो जाएगा और क्या होगा प्लस क्यूंकि हमें एवरेज लेना है किनका किनका बी सी और ई के छात्रों का और सब निकालना है तो देखो 25 परसेंट यह होगा अपना और नीचे और आजाओ यहाँ पे और किसका B, C और E का C का कितना है 12,430% है प्लस और कौन सा है E का है तो 12,400 E में कितने student है 20% है इनका average लेना है आपको कितना 3 करना है अब 12,400 को तो आप बाहर निकाल सकते हो सम में है upon 100 को भी बाहर निकाल सकते हो 20 यह हो जाएगा आपका upon 3 चला average में तो यह 30,20,50,55,55 ठीक है 30,20,50,55,55 हो गया 55 और 20 60,70,75 परसे 75 यह हो गया 75 upon 3 into 12,400 upon 100 यह 00 आपका इहां से cancel हो जाएगा यहाँ करें तो यह आपका 3 यह हो जाएगा 25 तो 124 गुडे 25 करोगे तो कितना आजाएगा यहाँ पर 31,100 आजाएगा क्या यह सही होगा एकदम सही होगा ठीक है 31,100 आपका correct answer होगा इसमें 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 को हम प्लस कर लेंगे तो क्या आजाएगा हमारा 31,100 आजाएगा इसमें को प्लस कर लो गुड़ा भाग कर लो 124 गुड़े 25 कर दो आजाएगा ठीक आगे बढ़ते हैं बोलाई यदी स्कूल B और D में कुल छात्रों की संख्या में से 25% छात्र जिन्हें टैब मिला है उनकी आयू 15 वर्ष से कम है और बाकी की आयू 15 वर्ष से अधिक है तो इसकूल B और D उन छात्रों की संख्या ग्याद कीजिए जिनकी आयू 15 वर्ष से अधिक है और जिन्हें tab मिला है कुश्चन में बस थोड़ा सा गुमाया है बोला यदि स्कूल B और D में कूल छात्रों की संख्या में से 25% छात्र जिन्हें tab मिला है उनकी I.U. 15 बढ़़ से कम है तो बाकी की I.U. 15 बढ़़ से अधिक है तो इसकूल B और D में उन छात्रों की संख्या ग्याद कीजिए जिनकी आयू 15 वर्स से अधिक है इसका अंसर बताएं क्या होगा जल्दी से इसको जल्दी से बताएं क्या होगा देखते हैं किसका अंसर आ गया है B और किसमें D को पकड़ो तो B में टोटल स्टूडेंट कितने हो जाएंगे 25 परसें 12400 का 25 परसें निकालोगे तो 25 को 100 मतलब 1 by 4 कर दो इसे ठीक है यहां से एगर केंसिल करते हो तो 4 3 12 4 1 कम 4 ठीक है 31 सो तो यह कितना हो जाएगा 31 सो तो आपका यहां से स्टूडेंटों की संख्या आएगे ठीक है B में टोटल स्टूडेंट कितने होंगे 31 सो होंगे अब किसकी बात किया जा रहा है डी की बात किया जा रहा है ठीक है और डी में कितने होंगे टोटल स्टूडेंट 13 परसेंट 13 परसेंट तो 12400 का 13 परसेंट आपको निकालना है तो 13 upon 100 होगा यह 00 यहां से cancel हो जाएगा और इसको करोगे तो आएगा 3 चोग को 12 मतलब 1240 ठीक है और यहां से 3 से और करो 3 चोग को 12 3 दूनी 6 3 दूनी 6 एक 7 3 एक कम 3 तो यह आप प्लस कर दो 7, 4, 11 3, 2, 5, 1, 6 16, 12 टोटल इस्टुडेंट D में आ जाएंगे D में कितने आ जाएंगे 16, 112 स्टुडेंट हो जाएंगे अब आपको क्या करना है इसके बाद इसके बाद से क्या करना है कि आपको उनको निकालना है जिनको टैब मिला है पुल छात्रों की संख्या में से 25 परसें चाब जिनने टैब मिला उनकी आयू 15 वर से कम थी तो अब आपको क्या करना है अब आपको उन्हें निकालना है जो इनको tab मिला है तो कितने लोगों को tab मिला है तो B में कितने लोगों को tab मिला है जो tab है वो B में कितने लोगों को मिला है 55% लोगों को मिला है 31-100 का 55% कितना होगा? 5, 0, 1705 होगा, ठीक है? 1705 आपका 31-100 का 55% होगा, इतने लोगों को टैब मिला है, अब उसमें आपको देखो, उसके बासे और किसका देखना है? D को देखना है, तो D में कितना है? 1612 है, 1612 में कितने लोग हैं? 1612 में आपके D कहां गया? हाँ, D यह गया, 25% लोगों को मिला है, ठीक है? 25% लोगों को टैब मिला है, लाइन बार, पाई से काम चल जाएगा, अरे सबी से काम चल जाएगा, अब यह थोरी पता चल ला है कि कौन सा पूछेगा, ठीक है, वो कुछ भी पूछ सकता है, वो सिप D.I.E.S.I. वालों में तो D.I.E. मतलब होता है, एक सलेबस उसमें कुछ भी आ सकता है, 5 कोश्चन, ठीक है, बाकी इसमें तो 20 कोश्चन आना है, तो काम चलाने के लिए पढ़ना हो, सलेक्शन लेने के लिए पढ़ना है, तो आपको हर टॉपिक अच्छे से क्लियर करिए, समय अभी बहुत है, तो ये 1612 का, कितना निकालना है हमें, 25 परसंट क्योंकि इनके पास टैब है, तो इसका 25 परसंट, 25 चोग को सो 1 बाई 4 हो जाएगा, 4, 4, 4, 16, 0, 4, 3, 12, मतलब 403 लोग ऐसे हो जाएगे इसमें, जिनके डी के पास क्या है टैब है, लेकिन अभी कोश्चन पूरा नहीं हुआ है, कोश्चन में बोला है, 25 परसंट चात्र जीने टैब मिला है, उनकी आयू 15 वर्से क्या है, कम है, ठीक है, तो अभी हमारे पास टोटल स्टूडेंट कितने हो गए, दोनों को अगर मिला लिया जाए, तो 17, 105 इसमें हो गए, और 403 ही हो गए, 5, 3, 8, 0, 7, 4, 11, 12, 168 टोटल स्टूडेंट, इन टोटल स्टूडेंट में से 25 परसंट ऐसे लोग है, जल्दी से बताओ, ठीक है, कितना आएगा, 4, 5, 20, ठीक है, और 20 हो जाएगा, आपका 2 बचेगा, 4, 5, 20, आपका 1 बचा, 4, 2, 8, 427, 527 आपका इसका आंसर हो जाएगा, मतलब यहां से आया 527 अभी, यह वो लोग हैं, जो कितने हैं, जो 15 वर्ष से कम हैं, लेकिन आप से क्या पूछा है, आप से पूछा है 15 वर्ष से अधिक, तो टोटल, लोग कितने थे हमारे पास, 16, 0, 8, इसमें से 527 लोग क्या हैं, जो 15 वर्ष से क्या हैं, कम हैं, ठीक है, 15 वर्ष से कम हैं, तो एक कई सो मेंसे इनको घटा देंगे तो आट मेंसे साथ जाएगा एक दस मेंसे दो जाएगा आठ और यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा यहाँ जीरो दस मेंसे पांच जाएगा पांच और यह आपका एक पंदरा सो एक क्यासी लोग क्या हो जाएंगे 15 वर्ष से क्या है कम है ये इतने लोग होगा है 527 लेकिन question में आप से क्या पूछा है पूछा है 15 वर्ष से अधिक लोग चाहिए तो total लोग कितने आये थे 1208 आये थे अब 1208 में से 527 को घटा देंगे तो हमारे पास बचेगा 1500 एक्या सी और वो कौन सा option है बी option है क्या हुआ प्रदीप ऐसे नहीं होगा क्या नहीं होगा क्या नहीं होगा क्या नहीं होगा बताओ हमें जल्दी बताओ तो आगे बढ़ा जाए क्या गड़ बढ़ है प्रदीप बताओ आगे बढ़ जाएंगे चलो अगला question बोला school C में छात्रों की संख्या जिने टैब नहीं मिला क्या टैब नहीं मिला school E में छात्रों की संख्या जिने टैब मिला से कितने प्रतिसत अधिकिया कम है question की language बोला यदि school B और D में कुल छात्रों की संख्या में से 25% छात्र जिने टैब मिला है उनकी आयू 15 वर्ष से कम है ठीक है तो यह क्या हुआ मदला 25% जो आपके student है वो 15 क्या है 15 वर्ष से कम है तो मैंने तो वही किया पहले क्या निकाला पहले total student निकाल दिया B और D में उसके बासे उनमें जिनको टैब क्या है जिनको टैब मिला है तो जिनको टैब मिला है इसमें 1705 है और इनमें कितने हैं tablet मिला है तो वो कितने हो जाएंगे 527 हो जाएंगे तो 527 लोग जिन्हें आपका क्या है 15 वर्ष से एज कम है लेकिन आप से पूछा है school B और D में उन छात्रों की संख्या ग्यात किजिए जिनकी आयू 15 वर्ष से अधिक है ठीक है तो वो उन ही में से पूछा है पेट में D.I.E. से कोश्चन 20 आएंगे अच्छा इसका अंसर बताओ school C में छात्रों की संख्या जिन्हें टैब नहीं मिला school E में छात्रों की संख्या जिन्हें टैब मिला से कितने प्रतिसत अधिक याग कम है इसका अंसर बताओं इसका अंसर देखें कौन बताता है सबसे पहले आसान सा है कुछ नहीं बस वहीं निकालो C में छात्रों की संख्या जिन्हें टैब नहीं मिला E में छात्रों की संख्या जिन्हें टैब मिला है जल्दी से आंसर बताइए बताइए जल्दी से क्या होगा इसका अंसर अब आप ही लोग बताएंगे तभी हम बढ़ेंगे फिर वहीं काम करना है C है C में क्या है छात्रों की संख्या जिन्हें टैब मिला है तो पहले तो C को पकड़ो इसमें 30% क्या है टोटल है तो 12400 का 30% निकालोगे ठीक है उसके बाद से उसका कितना पर्सेंट निकालोगे टैब नहीं मिला है तो C मेंट कितने लोगों को परसेंट निकालोगे तो यह बार-बार calculation नहीं करना है एक बार जहां कर लिए तुसे ध्यान में रखे रहो कि यार डाटा ऐसा कुछ दिया था भी पीशे वाले में क्यूंकि आपके पास पांची स्कूल है इसी से गुमा फिरा के question पूछेगा उल्टा सिधा तो यहां से आप आपको निकल जाएगा कितना 2976 इन लोगों को क्या मिला था आपका टैब नहीं मिला था सी के अब यह में आते हैं छात्रों की संख्या जिन्हें टैब मिला जिन्हें टैब मिला तो यह वाले में टोटल स्टूडेंट पहले निकालो 12400 का कितना परसेंट निकालना हमें 20 पर और 80 आपके क्या हो जाएंगे टोटल इस्टुडेंट होंगे अब इनमें आपसे क्या लिएना है जिने टैब मिला है तो टैब मिलने वाले कितने हैं 40% है तो इसका 40% कितना हो जाएगा यह देखो 00 यह कैंसिल हो गया चार अठे 32 तीन और चार्चव को 16 तीन 19 एक चार दुनी आठेक नौ 992 कितना होगा नौ सो बानबे अच्छा हमने इसका क्या निकाला अच्छा यह गड़बर हो गया डेटा यह 40% आप न निकालो 40% तो टैब नहीं मिला है यहां टैब मिले वाल लेगा है ठीक है टैबलेट मिलने वाले का निकालना है हमें टैबलेट मिलने वाले का कितना है 60% है तो 60% जब करोगे तो यह आपका होगा है 6 कितना हो जाएगा अर्च्छा के 48, 4, ठीक है 64, 24, 24, 28 और 2 हो गया 6, 2, 12, 13, 14, 14, 14, 18, 14, 18, 14, 18 होगा यह 14, 188 होगा क्योंकि यह लेना है जिने टैब मिला है किसमें E में और इसमें जिने टैब नहीं मिला है अब इनका क्या पूछ रहा है आपसे कितने प्रतिसत अधी किया कम है तो अधी किया कम देखना है तो 29, 76 में से 1400 क्या कर दो माइनस कर दो तो कितना बचेगा 8, 8, 16 यहां 8, 14, 188 ही बचेगा और वही पूछ रहा है आपसे कि कितना C के छात्रों की संख्या जिने टैब नहीं मिला, स्कूल E में छात्रों की संख्या जिने टैब रहे है से कितने परसेंट तो E के रिस्पेट में बताना है E में तो नीचे क्या जाएगा? 1488 difference कितने का है? 1488 का है तो percentage कितना हो जाएगा? कट के 100% हो जाएगा तो आंसर क्या हो जाएगा 100% क्या है आपका अधिक है हंडेड परसेंट क्या है आपका अधिक है पचास परसेंट का आंसर दे रहे हो कोश्चन यह न पूछा था कि स्कूल स्थीम जो सी में छात्र हैं उनकी संख्या जिने टैब नहीं मिला है वो ए के स्कूल के छात्र जिने टैब मिला है उससे कितना अधिक या कम है तो यहां संख्या क्या दिख रहे है यह तो ए वाली है यह जादे है इसका मतलब यह कितना परसेंट जादे है 100% जादे है सी के रिस्पेक्ट में कहां पूछा है और तुम लोग तो कमाल कर देते हो कभी कभी विसाल सी के रिस्पेक्ट में कहां पूछा है स्कूल सी में छात्रों की संख्या जिने टैम नहीं मिला से कितने परतिसत इससे कितने परतिसत सी वाला है ठीक है इसी लिए यह क्या होगा आपका नीचे होगा इसके रिस्पेक्ट में पूछा है यह नीचे होगा तो इक कितना फिगर था 1488 था अगले में आते हैं इस कुश्चन को देखिए यह आपकी दूसरा है दूसरा टेवल है उसमें आपको बताना है इसमें क्या है निम्न सानी पर विचार कीजिए वर्स 2015 से 2019 तक विभिन विश्विद्याले ABC में दाखिल लड़कियों की संख्या को दर्साता है सानी में दी गई जनकारी के अधार पर प्रशनों का उत्तर देजी है ठीक है शिर्फ लड़कियों की संख्या है इसमें एक विश्विद्याले में लड़कियों की संख्या हाँ E के respect में पूछ रहा है ना कि C के यहां बताओ Queshan 2018 में विस विद्ध्याले C में दाखिल लड़कियों का कुल संख्या समान वर्स में विस विद्ध्याले A और विस विद्ध्याले B में दाखिल लड़कियों के कुल एकतित संख्या के बीच का अनुपात क्या है चलो देखते हैं यह असान सा कोश्चन है बस कैलकुलेशन पर है वर्स 2018 में विस विद्ध्याले C में दाखिल लड़कियों की कुल संख्या 2018 में C में लड़कियों की कुल संख्या कितनी है 15,000 है ठीक है अब और किसके साथ अनुपात पूछा है समान वर्स मतलब उसी वर्स में विस विद्ध्याले A और विस विद्ध्याले B में दाखिल लड़कियों की कुल एकतित संख्या पूछा है तो A और B देखें 2018 में B में देखें तो 25,000 A में देखें तो 20,000 तो 20 और 25 कितना हो जाए 45, 45, 45, तो टोटल यह 45 है इनका रेशियो पूछा है तो यह यह कैंसिल हो जाएगा ठीक है अब 15 है 15 है 15 यह 45, 10 ठीक है 45,000 यह पूरा पूरा जीरो कट जाएगा तो एक रेशियो आपका तीन आंसर हो जाएगा ठीक एक रेशियो तीन क्या होगा आंसर हो जाएगा ओप्शन डी सर जिन्हें टेम मिला 60 होगा जिन्हें टेम मिला 60 ही तो किये थे पहले 40 पर कल्कुलेट कर रहे थे उसके बासे 60 पर ही तो किये है साठ पे किया है तो 1488 होगा जब यहां 1488 होगा 2480 का साठ पर से निकालोगे तो 1488 होगा वन डेस यो तीन हो गया अब इसमें बताओ बोला है वर्स 2019-2015 में दाखिल लड़कियों की संख्या के बीच का अंतर option से बताना है आपको नियुम्तम है किसमें नियुम्तम है केवल विस्विद्दाले A में या B में या A B दोनों में या A C दोनों में इसमें बताइए सर आर इ समझ में नहीं आता क्या आरी समझ में नहीं आ रहा है संतोजी क्या समझ में नहीं आ रहा है ये बताईए हमें वर्स 2019-2015 में दाखिल लड़कियों की संख्या रेसियो समझ में नहीं आता मैस के लेक्चर देख डालिए वर्स 2019-2015 में दाखिल लड़कियों की संख्या के बीच का अंतर ब्लैंक है लिए नियुम्तम है किसमे नियुम्तम है केवल बिद्याले A में है या B में है या A B दोनों में है या A C दोनों में है चलो देखें तो यहां पर किसमे 2019 और 2015 19 को यहां गोला कर लो 15 को यह गोला कर लो अब किस लड़कियों की संख्या का बताया गया इसमें तो यहां देखो अगर ए बिद्ध्याले में देखें ठीक है ए वाले बिद्ध्याले में देखें तो 25 और 15 माइनस करोगा कितने का डिफरेंस आ रहा है 10,000 का डिफरेंस आ रहा है ठीक है 10,000 का यहां डिफरेंस है बी वाले में देखो तो बी वाले में भी 10,000 का डिफरेंस है आपका ठीक है और सी वाले में देखोगे तो 22,500 यहां है और 5,000 यहां पे है तो यहां 7,5 बार मतलब 17,000 का डिफरेंस है आपका, 17,000 सम्थिंग का, तो यहाँ डिफरेंस जादे है, यहाँ 10-10,000 का डिफरेंस आ रहा है, तो अगर इसमें देखा जाए, तो option क्या होगा, केवल विस्विद डाले A में नियुम्तम है, क्योंकि A और B तो दोनों में सेम है, C में थोड़ा जादे है, तो answer क्या हो जाएगा, A और B दोनों में क्या है, नियुम्तम है, 17,500 यह होगा, लेकिन A और B में जो डिफरेंस दिख रहा है, यह 20,000 है यह 10,000 है, तो यहाँ भी 10,000 का है, यहाँ भी 10,000 का है, तो दोनों में नियुंतम होगा, option से करना है हमें इसे C correct होगा, अगला question, वर्स 2017 में तीनों विश्विद्याले में दाखिल लड़कियों की एकत्रित संख्या का आउसत क्या है? इसका अंसर बताईए, वर्स 2017 में तीनों विश्विद्याले में दाखिल सभी लड़कियों का आउसत बताना है आपको, तो कौन से 2017 में? 2017 में इन सभी को जोड़ दो, A, B और C, जितने लड़कियों दाखिला लिए हैं, उनका आउसत बताना है, तो जल्दी से बताओ, आउसत क्या होगा? 16,500 आउसत होगा, चलो देखते हैं, तो यहां आजो कुछ करना नहीं जोड़ना है, 22 यह है, 15 यह है, तो जोटल यह हो गया, इसका एवरेज निकालो गया, तो यह कितना हो जाएगा? 16,500, ठीक है, 16,500, क्योंकि 16,300, 49,500 होगा, तो 16,500 आपका क्या हो जाएगा? इसका एवरेज हो जाएगा, क्योंकि हमें किसका देखना है, तीनी विद्धाले हैं, A, B और C हैं, 18,500 कहें जा रहे हो भईया, हरसित जी, कहें 18,000 पे जा रहे हो? 16,000 होगा, क्योंकि 49,500 होगा, और नीचे 3 से डिवाइड कर ले हो, तो 16,300 होता है, तो 16,000 क्या प्रॉक्स आंसर होगा, ना? अगला कोर्शन, वर्स 2015 में, तीनों विश्विद्धाले में दाखिल लड़कियों की कुल, एकत्रित संख्या, वर्स 2018 में, विश्विद्धाले C में दाखिल, लड़कियों की कुल संख्या का कितना प्रतिसत है? यह देखो यह द्यान से पढ़ो 2015 में 30 विद्याले में दाखिल जितनी भी लड़किया है ठीक है संख्या वर्स 2018 में विद्याले C में दाखिल लड़कियों के कुल संख्या का कितना प्रतिसत है तो किसके रिस्पेक्ट में पूचा है C के रिस्पेक्ट में पूचा है ठीक तो नीचे डेटा किसका होगा C का होगा तो जल्दी से बताओ कितना परसेंट है जल्दी से बताओ देखो 2015 में सभी विद्याले का देखना है तुम्हें 2015 के सभी विद्याले 15 और 10,000 और 5,000 15 15 30,000 तो 2015 में टोटल लड़कियों की संख्या कितनी हो जाएगी 30,000 हो जाएगी और 2018 में विद्याले C में दाखिर लड़कियों की संख्या 2018 में C में कितनी है दाखिर 15 है 2018 के C में 15,000 है तो इसके respect में पूछ रहा है कि दाखिर लड़कियों की कुल संख्या का कितना प्रतिसत है कौन जो 2015 में total student है लड़कियां है जो total ये 30,000 इसका कितना परसेंट है तो देखने से नहीं लग रहा है डबल दिख रहा है तो कितना हो जाएगा 200 परसेंट है ठीक है 30 हजार अपॉन 15,000 इंटू 100 तो 15 दुनी 30 यहां आजाएगा 200 परसेंट अगला कुश्चन तीनो विस्विद्दाले में दाखिर लड़कियों का एकत्रित संख्या वर्स किसमें सबसे अधिक है वो तो देखने से लग जाएगा ये सबसे आसान डियाई था कि आपको बस देखने से आपको करना है कुछ भी पेन उठाने की जरुरत नहीं है राहल जी खुस रही है मस्त रही है स्ष्त रही है ये डियाई ऐसा था कि पैन उठाने की जरुरत नहीं थी calculation भी बहुत कम था तो यह ध्यान रखो अगर आपके पास total 4 DI आएगा 4 में 2 हो सकता है tough हो 2 एकदम आसान होंगे 2 DI आपके एकदम tough हो सकते हैं मतलब calculated हो सकते हैं 2 ऐसे होंगे कि जिनको आप देखो गया तुरंट करते निकल जाओगे अरे खुस रहो मस्त रहो स्वस्त रहो रहूल हाँ इसका वताओ क्या होगा यहां देख रहो है यहां कितना निकाले थे हम लोग अभी 30,000 निकाले थे यहां कितना है 20,10,30,30,40,47,500 के लमसम है यहां देखो तो यहां आपको साफ साफ दिख रहा है सब के सब 2 के figure में मतलब 20 के figure में है to 60 तो ऐसे हो गिया ठिक है सब्से जाधी यह आपका कौन सा है सबसे चला है कि सबसे जदे इसी में होगा कि कि इसमें भी होगा इसा नहीं कि Saat नहीं होगा क्योंकि 20-20-40 और 5 ज्या ते भी 20 साथ यह भी होजाएगा अ currently rega tir свski सेबन थाूजें फाइफ selbst हो जाएगाрастon two tell-elf चलो बढ़ते हैं ये कुश्चन मैंने होमबर्ग में आप लोगों को दिया था इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताईए किसी ने निकाला था येलो क्लियर है चलिए दुरगेश जी ने निकाला था 136 आंसर आएगा बहुत ही बढ़िया है बताईए इसका आंसर किसका 136 आया है जल्दी से बताओ सभी स्कूलों में लड़कियों का कुल संख्या का आउसत क्या है यहां देखो क्या लिखा है इसकूलों में लड़कों और लड़कियों के संख्या के बीच अनुपात लिखा है यहां टोटल स्टूडेंट है यह पूरा टोटल स्टूडेंट है यह आपका स्कूल है और यह किसी सामरों में भाग लेने वाले चात्रों में, चात्रों में सब आ जाएंगे लड़का और लड़की, लेकिन अभी यहां से पूछ रहा है, सभी स्कूलों में लड़कियों की कुल संख्या पूछ रहा है तो अगर बात करें हम लोग A में ठीक है, A में आपके number of student number of कौन चाहिए, boys and girls में girls चाहिए न, तो ratio में यह कौन सा है, यह boys है और यह girls है, तो अगर देखा जाए, ratio के term में बात करें तो 8 ratio बराबर कितने हैं, 400 लोग हैं, ठीक है, तो वो आपसे बात कर रहा है किसका girls के लिए बोला है, लड़कियों के लिए तो लड़कियों का अनुपात कितना है, तीन ratio है, तो तीन ratio बराबर कितना हो जाएगा, 400 बटा 8 into 3 तो 8, 45, 5 यहां हो जाएगा, 50, अब पांती है 15, 150, आपका यहां से A में girls आएगी यह क्या है, A में girls ठीक है, B में कितने आएगे देखो, B में 360 है यह 9 है, तो ratio किसका girls का निकालना है, तो जो निकलेगा, वो उपर रहेगा ratio में girls उपर रहेगे, 4 है और दोनों का add करके कितना होगा, 9 into कितना हो जाएगा, 360 सेम चीज हुआ है, यहां पर भी देख लो जिसका निकालना था, girls का निकालना था, नीचे दोनों का sum ठीक है, वैसे ही, यहां पर होगा 9, 4, 36, 4, 4, 16 मतलब, 160 आपके यहां पर B में हो जाएगे girls, C में कितने होंगे, 280 है प्रदीप जी, खुस रही है, मस्त रही है स्वस्त रही है, ठीक है 280 है, 280 का कितना करोगे यहां पर आपका 1 होना चाहिए girls और यहां पर total 4, तो 4, 28, 28 मतलब 70 हो जाएगा, C के बाद D की बात आती है, तो D में 300 है, 300 गुड़े कितना होगा, 2 उपर होगा, क्यूंकि girls का निकालना है, और दोनों का sum 5 यहां होगा, 5 चे के 30 हो जाएगा 6 दोनी 12 मतलब 120 आ जाएगा, और यह वाले में कितना हो जाएगा, 340 गुड़े, यहां पर 9 और नीचे 17, तो 17 दोनी 34, ठीक है, और 9 दोनी 18, 180, अभी आपके पास कितना आ गया है, अभी आपके पास जो आया है, वो कुछ ऐसा है, 150 160, प्लस 70 प्लस 120 प्लस 180 अभी इन सब का sum करके आपको क्या करना है, कुल संख्याओं का आउसत निकालना है, तो 1, 2, 3, 4, 5 है, इन से डिवाइड कर दोगे, तो आपका आंसर कितना हैगा 136 ही आएगा क्या हुआ विसाल जी से सू हो रहे हैं, आपके भी कमेंट सू हो रहे हैं 136 आंसर आएगा, कल का यह हूंबर कुश्चन था, कुछ नहीं, बस आपको girls candidate का यहाँ पर निकाल लेना है और सभी को sum करके आपको क्या करना है, उसका average निकाल लेना है ठीक है, चलो चलो, ब्लैक और क्लियर हो रहा होगा अब आते हैं अगला कुश्चन आपका है यदि स्कूल D में सभी लड़कों ने सामरों में भाग लिया तो उस स्कूल में कितने प्रतिसत लड़कियां ने सामरों में भाग लिया अभी बताईए यदि स्कूल D में सभी लड़कों ने सामरों में भाग लिया तो उस स्कूल में कितने प्रतिसत लड़कियों ने समारों में भाग लिया इसका आंसर बताईए जल्दी से उमा खुस्वाहा जी गुड इवनिंग स्वागत है कितना आएगा 60% आएगा विसाल इतना तेज चलो सही से आंसर दो तुक्के मत दो यहां बोला यदी स्कूल D में सभी लड़कों ने समारों में भाग लिया तो इस्कूल D की बात करें तो टोटल स्टूडेंट कितना है 300 है टोटल स्टूडेंट आपके कितने है D में 300 लोग है अब इसमें अगर मैं बात करूँ वाइस की लड़कों की तो लड़कों की संख्या कितनी होगी रेसियू देखो 3 और 2 है तो लड़कों का रेसियू कितना है 3 तो 3 उपर होगा और दोनों कसम नीचे होगा मतलब 5 नीचे होगा ठीक है और 300 से करेंगे तो हमें लड़कों की संख्या मिल जाएगी तो यहां 5 है के कितना हो जाएगा 30, 60 और 6, 33, 18 मतलब 180 आपका यहां पर boys हो जाएगे 180 boys हो गए और अगर बात किया जाए इसमें क्या कि school D में सभी लड़कों ने समरों में भाग लिया यह पूरे के पूरे जो लड़के है वो सभी ने क्या किया है भाग लिया है यह ध्यान रखना लेकिन यह भी देखो कि कुल छात्र यहां बोला है समरों में भाग लेने वाले छात्रों का प्रतिसत कितना है D में 80% है ठीक है तो अगर हम टोटल 300 है इसका अगर 80% निकाले क्योंकि टोटल D में कितने student है 300 है उसमें से 80% लोग समरों में भाग ले रहे है जिसमें से जितने लड़के हैं वो सब के सब समलित हो रहे है तो यह 180 तो रहेगा बाकी जो बचा वो खौन है देखो वो गल्स होगा इसका 80% अगर निकाला जाए तो यह क्या हो जाएगा आपका 83 के 24 240 लोग आपके क्या होंगे समरों में भाग लेंगे अब 240 में 180 क्योंकि question में बोल दिया कि D में जितने भी लड़के हैं वो समरों में भाग ले रहे हैं तो 180 लड़के हैं तो इसमें से 180 घटा दोगे तो कितना बचेगा इसमें से बचेगा आपका 60 तो ये जो 60 हैं ये जाहिड सी बात कौन है गर्ल्स हैं जो समरों में भाग ले रहे हैं क्योंकि 180 के 80 students सब के सब किसमें भाग ले रहे हैं समरों में ले रहे हैं अच्छा टूटल गर्ल्स कितनी होंगी अगर girls का पूछा जाए तो girls कितनी होंगी दो ratio है ना तो 2 उपर हो जाएगा नीचे 5 हो जाएगा 300 कर लो तो 5 है कि 362 नी बार मतलब 120 total girls 120 है जिसमें से 60 girls ने सामरों में भाग लिया आप से क्या पूछ रहा है तो उस school में कितनी प्रतिसत लड़कियां ने सामरों में भाग लिया total 120 लड़कियां है जिसमें से 60 ने भाग लिया तो 60 upon 120 कितना परसेंट हो जाएगा ये बताओ तो ये 60 कितना हो जाएगा 6 कम 612 यहां से आपका 50% आएगा 50% लड़कियों ने सामरों में भाग लिया 50% होगा आंसर B सही होगा A नहीं 50% A सही नहीं होगा B सही होगा A में तो 60 है 50% आपका सही होगा अगले कुश्चन पर बढ़ें अगला कुश्चन बोला इसकूल A में सामरों में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या उस स्कूल में लड़कों की संख्या का कितना परतिसत है ध्यान से पढ़ना जो स्कूल A में सामरों में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या है चाय वो जितनी वे छात्रों की इसमें लड़का लड़की ने पूछा टोटल इस्टुडेंट जो आपके किसी सामरों में भाग ले रहे हैं उसी स्कूल के लड़कों की संख्या का कितना परतिसत है तो एव स्कूल के जो लड़के हैं उसका कितना परतिसत छात्रों ने किसी सामरों में भाग लिया है तो ये कोशन है जनरल सा बताओ तो इस school A में, सामरों में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या कितनी होगी, देखो A यहां है, 70% 6 सामरों में भाग ले रहें, तो 400 का 60% निकाल दोगे, तो total आपको किसी सामरों में भाग लेने वाले लड़के आपको मिल जाएंगे, टोटल सामरों में भाग लेने वाले चात्र मिल जाएंगे लड़के नहीं पूरा चात्र में सब आ जाएंगे ठीक है वो कितना होगा 400 का कितना परसेंट 70% अगर हम निकाल लेते हैं तो हमारा आ जाएगा चार सत्य 28 मतलब 286 जो हैं किसी सामरों में ए से कॉलेज ए से चाए स्कूल ए से भाग लेंगे अब नेक्स आप से क्या बोले जा रहा है उस स्कूल के लड़कों के संख्या का कितना परतिसत है जो भाग ले रहा है वो लड़कों के संख्या का कितना परतिसत है तो अगर ए में boys देखा जाए कितने होंगे तो वो कितने होंगे boys का ratio कितना है 5 total ratio है 8 तो 5 उपर हो जाएगा नीचे total 8 हो जाएगा 400 का अगर निकालेंगे तो यहां हमें a में boys पता चलेगा तो 8, 45 5, 25 मतलब 200, यहां हो जाएगा 200, तो वो पूछ रहा है कि यह जो है 280, इस 2500 का कितना प्रतिसत है, तो कैसे निकालोगे तो उपर क्या रहेगा 280, नीचे क्या होगा, किसके respect में पूछा है इन boys के respect में पूछा होगा तो नीचे होगा 250 100% से जादे ही answer आएगा तो इसका क्या हो जाएगा यहां पर जल्दी से बताओ 25, यहां 20 ठीक है और 5 ओको 20 4 वठे वठती, 4 दुनी 8 9, 10, 11 112% आपका answer हो जाएगा कितना हो जाएगा विसाल जी बहुत बढ़े है 112% आपका answer हो जाएगा 112% है ठीक है जो एस स्कूल A से जितने चात सामरों में भाग ले रहे है वो उस स्कूल के लड़कों से 112% है ठीक है अगले कुश्चन पर आते है बोला है यदि स्कूल B और स्कूल C में सभी लड़कियां सामरों में भाग लेती है तो स्कूल B और स्कूल C में सामरों में भाग लेने वाले लड़कों की संख्या के बीच का अनुपात ग्याद कीजिए जल्दी से आंसर कमेंट करिए इसका आंसर कमेंट करिए क्या होगा बोला स्कूल B और स्कूल C में सभी लड़कियों सामरों में भाग लेती है ठीक है जितनी लड़कियां है B और C में सब सामरों में भाग ले रही हैं तो इस्कूल B और C में सामरों में भाग लेने वाले लड़कों के संख्या के बीच का अनुपाद ग्याद करिए जल्दी से बताईए क्या होगा इसका अनुपाद देखो किसी का है हांज़र देखो यहां क्या है अगर B की बात करें तो B के टोटल ऐसे स्टूडेंट जो सामरों में भाग ले रहे हैं वो कितने होंगे B में देखो 75% जो लोग हैं वो कह कर रहे हैं किसी सामरों में भाग ले रहे हैं तो B और C में सभी लड़कियों सामरों में भाग लेती हैं तो अभी तो हम ये देख लें कि कितने लोग भाग ले रहे हैं सामरों में ठीक है कितने लोग ले रहे हैं तो अगर 360 का हम 75% निकालने तो हमें पता चल जाएगा कि सामरों में कितने छात्रों ने भाग लिया तो यहां से आप देखो यह कितना हो जाएगा 360 का 75% आपको निकालना है क्या हुआ 112 ठीक है यहां देखते हैं तो यह आपका 00 कट गया 25 यहां पे आपका कितना हो जाएगा अगर इसको काडते हैं तो यह आपका हो जाएगा 2,5,10 और आपका हो जाएगा यहां नीची और यहां 5 है 5 कैतना होगा 5 माच एक कम 5 25 पंदरा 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 हो गया यह 18 हो गया आठ पांस तहीं मतलब 200 200 कितना आएगा 70 आएगा तो 270 लोग जो होंगे आपके टोटल पाटिसिपेंट होंगे जो किसी सामरों में भाग ले रहा हैं अब आते हैं हम लोग किसमें कि अगर बात किया है कि यदि स्कूल B और स्कूल C में सभी लड़कियों ने सामरों में भाग लेती हैं तो पहले B में girls निकाल लो, B में girls की संख्या निकाल लो, कितनी होगी, यहाँ पे देखो, 360 है, girls कितना है ratio, 4, तो वो उपर होगा, total कितना होगा, 9, तो 9, 9, 36, 4 हो जाएगा, यहाँ पर 40, 6, 16, 160, 160, और यह पूरे के पूरे क्या कर रहे है, participate कर रहे है, इसका मतलब B से 22 का नंबर कितना हो जाएगा, participant में, यहाँ देखो, ठीक है, 160 girls participate कर रहे हैं, total 270 है, तो 270 में से 160 माइनस कर देंगे, यहाँ से कितना आ जाएगा, 7 में से 6 जाएगा, एक, दो में से 1 जाएगा, एक, ठीक है, तो 110 यह क्या आ जाएगे आपके, यह आपके बॉइज आ जाएगे, जो समरो में भाग लिए हैं, जिसमें, समरो में भाग लिए हैं, वो लड़के आ जाएगे, कितने 110 आ जाएगे, C आरा अंसर, लोग, क्या करते हैं, किसी समरो में भाग लिए हैं, 65%, ठीक है, 65% लिखते हैं, तो 280 का 65% कितना हो जाएगा, ठीक है, 280 का 65% कितना हो जाएगा आपका, यह कटा, यह 14, 28, 13, 65, 13, 13, 12, 182, 182, आपका क्या जाएगा यहाँ पर, इसमें टोटल पार्टिसिपेंट हो जाएगे, उसके बाद से आपको इसमें गल्स पता करना है, C में गल्स कितनी होंगी, तो C में गल्स कितनी होंगी, एक रेसियो दिया, टोटल 4 होगा, और 280 होगा, यहाँ पर, तो 4 सते 8 सत्तर, मतलब टोटल सत्तर यहाँ पर, गल्स जो हैं, पार्टिसिपेंट करेंगी, तो 182 में से 70 को माइनस कर दोगे, तो यहाँ बचेगा 2, और यहाँ बचेगा 8 में से 7 जाएगा A, और यहाँ बचेगा आपका 112, तो 112 और 102, यहाँ पर यह बचेगा C से, जो सामरों में क्या करेंगे, भाग लेंगे, ठीक है, सामरों में यह लड़के भाग ले रहा है, तो अभी रेसियू देखा जाए, तो 110 और 112 का आ रहा है, क्या यही पूछा है आप से क्या, हाँ, B और C में सामरों में भाग लेने वाले लड़कों के संख्या के बीच का नुपाग, तो यही है, यह B में भाग ले रहा हैं, और यह C में भाग ले हैं, अब इसको साट करो, इसको साट करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ 2,5, 2,5, 5,5, 2,5, 25 और 56 का रेशियों होगा, कौन सा है C, तो C वाले सही होते हैं एकदम, कोश्चन समझना ही बहुत कठीन है सर, आंसर कहां से, अरे इतना नहीं है, इतना कोश्चन समझने में कहां कठीन है, बोला यदि स्कूल B और स्कूल C में, सभी लड़कियां सामरों में भाग लेती हैं, ठीक है, जितनी लड़कियां है, B और सी स्कूल की, वो क्या कर रहे हैं, सभी सामरों में भाग ले रही हैं, ठीक है, तो स्कूल B और सी में सामरों में भाग लेने हैं, लड़कों की संख्या का अनुपात पूछा है आपसे, थोड़ा सा घुमाया है बस, तो पहले तो आप देख लो कि टोटल B में कितने लोग सामरों में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, पचातर परसिंट मतलब 270 लोग, आप 270 में लड़कियां कितना पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उसके लिए पहले लड़कियों का संख्या निकालो, क्योंकि जितनी लड़कियां वो सब पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यहां बोला है, सब ही लड़कियां सामरों में भाग लेती हैं, तो B में लड़कियों की संख्या निकालो, 360 में 160 लड़की, तो यह पूरे के पूर अगला कोश्चन सभी स्कूलों में लड़कों की कुल संख्या यह द्यान रखना सभी स्कूलों में लड़कों की कुल संख्या और सभी स्कूलों में लड़कियों की कुल संख्या में कितना अंतर है लड़के और लड़कियों की कुल संख्या में कितना अंतर है यह आप से पू प्रूटल कितना हो जाएंगे पूटल गर्ल्स हम लोग पहले वाले में निकाले थे कि उसमें हमने एवरेज लिया था हमने उसमें क्या लिया था एवरेज लिया था जल्दी से बताईए इसमें क्या होगा देखो हमने इससे पहले वाले में किया निकाला था लड़कियों की संख्या निकाला था कहा गया यहीं से थोड़ा सा तुम्हारा काम हलका हो जाएगा यह सभी में लड़कियों की संख्या निकाले था न तो इसको कितना था यह तो हमने एवरेज निकाला था इसे प्लस कर ले 150, 160, 170, 120, 180 तो देखो 0, 0, 0, 0 है लास्ट में 0 होगा 8, 2, 10, 10, 7, 17, 17 और 6 20, 30 और 5, 28 28 के 2, ठीक है 8 केरी आया 2 उसके पास 1, 2, 3, 4, 4, 2, 6 680 क्या हो जाएंगे आपके 55, ठीक है अभी देखते हैं वहाँ पे क्या था बोला सभी स्कूलों में लड़कों की कूल संख्या और सभी स्कूलों में लड़कियों की कूल संख्या में कितना अंतर है सभी स्कूलों में हमने लड़कियां तो यहां निकाल दिया यहां देखू यहां जो निकाला हमने क्या निकाला था सभी स्कूलों में A, B, C, D और E 180 1, 2, 3, 4, 5 सम्में हमने निकाल दिया कितने आ रहे हैं 680 आ रहे हैं 1, 2, 3, 4, 4 और 2, 680 680 आएगा ना यह बता ना टोटल क्या आएगा देख लेना एक बार जोड़के 8, 2, 10, 7, 17, 7, 6, 23, 25, 28, 2 और 1, 2, 3, 4, 4, 2, 6 680 आएगा ठीक है तो यह टोटल हमने निकाल लिया यहां पर 680 क्या होंगे आपके 680 क्या होंगे गल्स होंगे टोटल सम्में अब आपसे पूछ रहा है सभी स्कूलों में लड़को की कुल संख्या लड़को की कुल संख्या कैसे पता चलेगी आप इन सबको जोड़ दो यह टोटल आपको पता चल जायगा न यह कितना है अगर जोड़ोगे तो यहां पर टोटल कितना आजाएगा 0, 0 हो जाएगा 8, 4, 12, 12, 6, 18 18 के 8 हाथ में आया 1 4, 3, 7, 7, 7, 10, 10, 2, 12, 12, 12, 13, 15, 15, 16 1680 है 1680 में से किसको घटा दें 680 को घटा दें तो हमारे पास लड़कों की संख्या आ जाएगी की नहीं क्योंकि ये गल्स है और ये आपका 1680 क्या है हमने total student जोल लिया total student जोल लिया तो उस total में से हम गल्स वाले को घटा देंगी तो हमें 20 पता चाहिएगा कितना हो जाएगा 1000 हमारे पास 20 हो जाएगे तो अब इनके बीच में क्या पूछ रहा है कितना अंतर है तो दोनों के बीच में अंतर कितने का है 1000 में से 680 घटा दो तो आपको अंतर पता चल लाएगा 10 में से 8 जाएगा 2 यहां हो जाएगा 3 320 का अंतर हो जाएगा कितना हो जाएगा 320 का अंतर हो जाएगा समझ में आया तो इसलिए जो calculation पहले वाले question में किये कि total हमने जोड़ा था लड़कियों को निकालके 680 आया था और इसको जोड़ दे है total क्यूंकि अभी girls boys निकालते ratio में सभी में फिर girls निकालते तो वो लंबा जाता पहले आपने girls निकाल लिया है total तो उसको याद कर लो 680 हमने कहीं calculate किया था ठीक है उसके बाद से इसको जोड़ लो जोड़ने के बाद उसमें से girls को घटा तो boys पता चल जाएगा तो total आपका answer कितना हो जाएगा 320 हो जाएगा नहीं तो अभी क्या करते पहले boys निकालते ऐसे ratio से फिर girls दोनों को sum करते उसका बाद अंतर देखते ठीक आगे आते हैं इसकूल A, C और D में एक साथ लड़कियों का आउसत संख्या क्या है A, C अचा यह दूसरा question चालू हो गया यहाँ से दूसरा question चालू हो गया है उसी question को मत देखना यहाँ से दूसरा question आपका चालू हो गया है क्योंकि यहाँ पर अनुपार तब बदल गया है वो सामारोव वाला नहीं है अब ठीक तो अब बोला इसकूल A, C और D में एक साथ लड़कियों की आउसत संख्या क्या है जल्दी से बताईए इसकूल A, C और D में एक साथ लड़कियों कि अवसस संख्या क्या है। कि देखो असान सा कोश्वन है एक सीओ डी पकड़ना एसमें से आपको किसका बोलना यहां पर देगा पड़ते कि इस्कूल में लड़कियों और लड़को पहले यहां पर गौन है फिर बुवायस है यह ध्यान रखना तो एसीडी में एक साथ लड़कियों कि ऑसस संख्या क्य पहला वाला, 23, ठीक है, 23 रेसियो, और नीचे कितना हो जाएगा, 3, 2, 5, और 2, 1, 3, 35, इंटू 7, ठीक है, 35 दूनी 70, 20 हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा टोटल कितना आपका, 2, 3, 6, 2, 2, 4, 460, 460 गल्स आपके A में होंगी, 460 गल्स आपके A में होंगी, अब उसके पासे कौन सा पकड़ना है, C को पकड़ना है, इसमें भी गल्स का पता करना है, वो कितना होगा, टोटल है मारे पास कितना है, C में 640 है, गल्स पता करना है, तो गल्स 19 होगा, तो उपर 19 होगा, और नीचे दोनों का सम होगा, तो 9, 3, 12 ठीक है और 1,1,2,1,3 32 32 दूना 64 20 यहां से 19 दूनी 38 38 आपका यहां पर गल्स हो जाएंगी उसके बाद से गल्स किसमें पता करना है में सी के बाद किसमें पता करना है डी में पता करना है ठीक है तो डी में कितना है टूटल हमारे पास 480 है 480 में गल्स पता करना है तो उपर गल्स होएं साथ होगा और दोनों का समेशन 9 सा 16 16 यहां साथ तरीक 21 मतलब 210 210 आपका यह हो गया आप इनका क्या पता करना आउसत पता करना है तो इनको जोड़नों 0000 आ जाएगा आठ छे 14 एक 15 केरी 1 437 आठ एक 9 एक 10 1050 होगा अब 1050 का एवरेज लेना है कितनी संस्था है तीन संस्था होते से तो यह कितना आ जाएगा आपका जल्दी से बताओ एवरेज कितना आ जाएगा यह 350 आपका आंसर हो जाएगा बहुत ही बढ़िया ठीन सो पचास थोड़ा कैलकुलेटिव आपको होना पड़ेगा चीजों में 350 आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा अगले कोशन पर बढ़ते हैं तो कुछ करना नहीं था सभी में गल्स का रेशियो के हिसाब से निकाल लेना था बाकी आपका आंसर आजाएगा बोला स्कूल B और स्कूल C में कुल लड़कियों की संख्या तथा स्कूल D में लड़कों की संख्या के बीच संबंदित अनुपात क्या है देखो, 쉽el B, और C में कुल लड़कियों की संख्या तथा इसकूल D में लड़कों की संख्या के पीछ संबंदित अनुपात क्या है, अब इधर हमने किसका किसका निकाला था C का निकाला था साइड इसमें किसका पूछ रहा है B और C का पूछ रहा है और इधर हमने किसका निकाला है सिफ C का निकाला है 380 तो देखो C में तो पता चल गया थोड़ा सा आसान हो जाएगा आपका कैलकुलेशन यहां पर इससे काटते हैं पांत यहां पंद्रा यहां पांच एकम पांच सो हो जाएगा तीन यह होगा अंडेड यह होगा तो यह आपका क्या पॉइंट में आएगा क्या सत्तरा सो अपान तिरी यह सत्तरा रेसियो अठ्थ है अच्छा यह 15 नहीं यह 25 होगा आठ साथ 15 ठीक है और यहां पर कितना हो जाएगा टोटल 25 हो जाएगा ठीक है यह 20 हो जाएगा यहां पर और यह 17 17 दूनी 34 मतलब 3 4 0 आपका यहां हो जाएगा यह होगा ना आठ रेसियो 3 अच्छा आंसर होगा चलो देखते हैं 340 यह आगया 300 C यह आगया तो दोनों को क्या कर तो जोड़ दो स्कूल B और C में कुल लड़कियों की संख्या तो दोनों को जोड़ दोगे तो कितना हैगा 0 8 4 12 ठीक है 3 3 6 और 7 720 तो यह हो गया अब इसमें देखो क्या कोई मल्टिपल है क्या 720 को कड़ जाए साथ 8 9 3 सभी है अभी पूरा करना ही पड़ेगा तभी आपका आएगा अब बोले स्कूल D में लड़कों की संख्या के 20 संबंदित अनुपात क्या है अब D का लड़कों का संख्या निकालो 480 है और लड़कों का है तो 9 होगा पीशे वाला और दोनों का सम नीचे होगा अब यहां पर क्या होगा नत्री के 27 और नो अठे 72 आठ रेसियो तीन आपका कौन सा होगा यह होगा आठ रेसियो तीन सी वाला सभी लोग आंसर दे दियें बहुत बढ़िया यहां आजओ इस्कूल A में लड़कों की संख्या से कितने प्रतिसत अधिक है कितने प्रतिसत अधिक है जम दी बताईए अधिक है यह में लड़कों की संख्या और डी में लड़कियों की संख्या अभी हमने डी में किसका निकाला था डी में लड़कों का निकाला था साहिद हाँ, D में लड़कों का निकाला था, ठीक है, लड़कियों का निकालना है, यहाँ देखो, स्कूल A में लड़कों की संख्या, A में boys कितने होंगे, A में boys कितने होंगे, 700 है न, 700, कितना होगा आपका यहाँ पर, 22 है तो 12 यह होगा और 30 और 12 कितना हो जाएगा 3, 2, 5 और 2, 1, 3 35 दुनी, 70 20 यह होगा, 12 दुनी 24, 240 हो गया ठीक है 240 हो गया अब यहाँ पर किसको देखना है फिर से D को देखना है D में क्या देखना है आपको लड़कियों की संक्या देखना है इसमें हमने लड़कों का निकाला अब इसमें लड़कियों का निकालना है तो D में 480 इंटू लड़कियों का करना है तो 7 यहाँ होगा और 2 नों का सम यहाँ होगा 16, 16, 43, 47 मतलब 210 यहाँ लड़किया हो जाएगे तो यही पूछ रहा है कि स्कूल A में लड़कों की संक्या स्कूल D में लड़कियों के संक्या से कितना प्रतिसत अधिक है तो 240 में से 210 घटा होगे कितना आएगा 30 आएगा किसके रिस्पेक्ट में पूछा है लड़कियों के रिस्पेक्ट में पूछा है तो लड़कियों वाली संख्या क्या होगी नीचे होगी इंटू 100 होगा क्योंकि प्रतिसत निकालना है कितना प्रतिसत अधिक है तो यहाँ से निकाल लो यह आपका 0 यहाँ से कैंसिल हो गया 3 एककम 3, 10 होगा 3 सबते 21, 7 होगा यह आपका होज़गा 100 अपॉन 7 यह आपका कितना आएगा 14 something के प्रोक्स आएगा 14 वाला आपका उप्सन सही होगा 14.28 वाला उप्सन आपका सही होगा 14.28 आपका उप्सन क्या होगा यह करेक्ट होगा अगले कुश्चन पे आते हैं इसको देखो 33.33 यदि स्कूल E में कुल लड़कों की संख्या का देखना E में कुल लड़कों की संख्या का 33.33 परसेंड स्कूल C से अनुत्रिन छात्रों का कुल संख्या के बराबर है तो स्कूल C की परिश्चा में तो स्कूल C की परिश्चा में चात्रों की संख्या ग्याद कीजिए देखो एकदम ध्यान से करना ई में जितने लड़के हैं उसका कितना परसेंट 33.33% वो अनुत्रिन चात्रों जो सी में अनुत्रिन चात्र हैं उसके बराबर है यह ध्यान रखना तो इसका पहले हम 33.33% निकाल लेंगे जो आपके ई में टोटर लड़के हैं वो जो संख्या होगी उतने ही संख्या सी में क्या हैं आपके अनुत्रिन हैं तो वही पूछा आप से इसकुल सी में उत्रिन होने वाले कुल चात्रों की संख्या ग्याद कीजिए तो यहां आपको पूरा चात्र तो पताईए तो वहां से आप उन चात कि अरे कुछ नहीं 33.33 मतलब क्या हो गया हंडेड़ थ्री परसेंट यहीं तो लिखा है यह यह आपको क्या करना है किसका इका यदि स्कूल इमें कुल लड़कों की संख्या का लड़कों की संख्या इमें चलो आओ 540 है इसमें अगर लड़के की बात किया जाए तो पहला है तो 11 कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा यहां से कर लोगे तो 2 2 4 कि एक दूसात च्वदा 27 और 11 कितना जाएगा 27 और 277 8 9 यहां पर 27 और 11 होगा तो 7 ही हो जाएगा 7, 8, 9 और 297 आपके क्या हो जाएंगे यह आपके boys हो जाएंगे 297 आपके क्या हो जाएंगे boys हो जाएंगे total किसमे e में अब इसका कितना 103% निकालोगे तो यह आपका answer आएगा कितना उतने student क्या हो जाएंगे आपके c में अनुत्रिन हो जाएंगे तो इसको 3 से काटोगे तो 397, 2, 397 99 student 99 student total fail होंगे तो e में किसमे c में c में कितने student fail होंगे इसका 33% e के लड़कों का 33.33% तो वो कितना आया है 99 आया है तो c में total student कितने है 640 इसमें से फेल कितने होंगे 99 तो यहाँ 10 में से 9 हो जाएगा एक और यहाँ पर हो जाएगा तीन तो 9, 4, 13 यहाँ 541 आपके क्या हो जाएंगे total आपका उत्रिन छात्र हो जाएंगे बी आपका correct हो जाएगा पांच सो एकतालिस उत्रिन छात्र हो जाएंगे अगला कुश्चन दिये गए पांच स्कूलों में पढ़ने वाले लड़कों की कुल संख्या क्या है अब बताओ अब तुम्हें सभी में क्या करना होगा लड़कों की संख्या निकालने होगे निकालो जल्दी से कुछ करना नहीं हो ऐसे रेसियो में निकालो और लड़कों की संख्या को क्या करो प्लस करके बताओ लड़कों की संख्या बताओ जल्दी से अभी ए में किसी में निकाले थे ए में बॉइस की संख्या कितनी होगी 700 है 12 चाहिए और यहां 35, दुनी 70, 12, दुनी 24, मतलब 240 यहां आया था, फिर B में boys की अगर बात किया जाए, तो 500 है, और लड़का वाला चाहिए, तो 8 उपर होगा, और 8, 7, 15, मतलब 25 नीचे होगा, 25 दुनी 50, 8 दुनी 16, 160 ही यह हो जाएगा, अब C की बात करें, तो C में कितना है, 640 है, ल 1, 1, 2, 1, 3, 32, दुनी 64, 20, 13, दुनी 26, 260 ही यहां पर लड़के आ जाएगे, अब D में बात करें, 480 कितना हो जाएगा यहां पर, लड़का 9, 9, 7, 16, 16, 3, 48, 3, 9, 3, 27, 270, यह आपका हो गया, आगे आजो, E वाले में, E वाले में क्या है, आपका 540 है, 11 होगा, और यहां 20 हो जाएगा, तो यह 12, 297 यहां हो जाएगा, यही तो आया था, तो अब इनको क्या करना है आपको, अबरेस तो नहीं पूछा है, पढ़ने वाले लड़कों की कुल संख्या क्या है, तो इनको प्लस कर दो, लास्ट में कितना आएगा, 7 आएगा, लास्ट में 7 किसमें है, इसमें है, यही आंसर होगा, जाहिर सी बात है, लास्ट में 7 तो आना ही आना है, देख लो, जोड़ो लास्ट में 7 आएगा ही आएगा, तो 7 किसमें है, सी में है, यही आंसर होगा, अब उसी के आगे हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है, यह आपको कुश्चन दिखाई दे रहा है, यह स्क्रीन पर आपके कुश्चन है, बोला है निमलिखित तालिका को अध्यान कीजिए, और प्र बहुत ही बेतरी इन विसाल, चलो बहुत बढ़िया, और किसी के आंसर निकाला था, इसका, इसमें क्या था, कौन सी पूस्टक छात्रों द्वारा सबसे अधिक पसंद की जाती है, वो कैसे निकाल सकते हो, वो कुछ नहीं करना है, बस एक बार इन सभी के सम्मेशन करो, ठी सत्रों दो, अठारेक, उननिस, उननिस अर ये कहांसी था, वो भी सोचाएगा, और कैरी आएगा, दो, दो के बाद, तीन, तीन, दो, पांच, पांच, छे, छे, शे, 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 आठीक, नो, 900 टोटल यहां पर आपका आएगा, ठीक है, ये 900 होगा, ऐसे इसको आड करोगे, तो कितना हैगा, पांच, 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 पंदरा, पंदरा और पांच, बीस, कैरी आपका दो बचा, दो, चार, दो, छे, शे, शे, नो, छे, पंदरा, पंदरा और साथ, बाइस, तेश, चौबिस, आपका कैरी बचा दो, दो, एक, तीन, तीन, एक, चार, चार, दो, छे, 6 2 8 8 और 2 10 10 40 इसका आएगा इसके बाद से इसको कैरी कर ले इसको बता देते हैं कि इसका सम कितना होगा लाश्ट में 5 5 10 तो के 0 होगा कैरी 1 हो जाएगा यहां देखो 1 2 1 3 3 और 5 8 8 9 हो जाएगा उसके बाद से आपका 2 2 4 2 6 2 8 2 10 10 90 हो जाएगा अभी तक का सबसे highest 1090 आ रहा है अब इसमें देखो 5 तो लाश्ट में क्या होगा 5 ही होगा उसके बाद 6 3 9 9 10 10 14 कैरी आपका 1 बचा 2 2 4 2 6 7 8 9 945 यहां हो गया इसको एड़ करो तो यह कितना हो जाएगा आपका यहां आपसे देखो 5 5 10 15 15 पांचों को 20 कैरी आपका बचा 2 उसके बाद से हम लोग देखते हैं तो 4 5 4 9 9 के बाद 2 10 11 11 11 और 7 19 मतलब यह आपका कितना हो जाएगा 400 ठीक है यह आपका कितना हो जाएगा 400 हो जाएगा अब देखो इसमें सबसे highest कौन सा है 109 तो सबसे ज़्या कर लिए हमने सबका सम निकाल लिया आगे हमारे लिए असान हो जाएगा है थोड़ा लाइट करें क्या हुआ 1090 हो जाएगा अब यहाँ पर यह कौन सा हो जाएगा मून आपका आंसर हो जाएगा अभी देखो इसी से काम चला लो बोला है फिर से आपका यहाँ पर इस्कूल C से ग्रेविटी पढ़ने वाले छात्रों की संख्या इस्कूल E से ग्रेविटी पढ़ने वाले छात्रों का लगभग कितना प्रतीसत है इसका आंसर बताइए इसका अंसर बताई है C और E C में कौन सा ग्रेविटी पढ़ने वाले कितने हैं 195 E में पढ़ने वाले कितने हैं 225 तो वही बोला है C में ग्रेविटी पढ़ने वाले छात्रों की संख्या E में ग्रेविटी पढ़ने वाले छात्रों का लगबग कितना प्रतिसात है क्या होगा जल्दी से बताईए कि कितना होगा पांच से काटो पांचों को बीस दो पच्वाम पच्चीस यह आपका बीस पांचों को बीस चार यहां हो गया और यह हो गया आपका कितना नाइन फाइव जा ट्वंटी चार नवा चातिस साथ सो असी अपॉन नौ अब इसे करोगे तो कितना आ जाएगा 9,8,72,86 के पॉइंट सम्थिंग आएगा,86 के लमसम आएगा तो 86 वाला आपका आंसर हो जाएगा ठीक है,86 या कुछ कितना आएगा, करके देखना पड़ेगा क्यूंकि 86 है,87 है, दोनों आज पास का है अगर एप्रॉक्स लेंगे, तो हमें कौन सा लेना होगा, 86 होगा या 87, एक बार एक्जर्ट निकालो, कितना होगा, 780 को 9 से करोगे, तो 9,8,72, 6 यहाँ पे आएगा, और 9,6 के चोवण, 5 में से चार जाएगा, 1, 10 में से चार जाएगा, 6, फिर से साथ होगा, 9,6 के 86,6, तो इसको एप्रॉक्स कितना वारेंगे, देखो 5 से कम रहें यह वैलू, पॉइंट की कम बालाई, तो हम 86 लेंगे, अगर 5 से वैलू जादे होती है इधर पॉइंट की, तो हम इसका एप्रॉक्स कितना लेंगे, 87 परसेंट लेंगे, तो यह नहीं होके, यह आंसर हो ज आपका घडबर हो जाएगा, अगर 86 पॉइंट संथिंग 2-3 होता, तो हम इसको 86 मानते, लेकिन जैसे 86 पॉइंट 5 से उपर जाएगा, तो वो एप्रॉक्सिमेशन 87 हो जाएगा, ठीक, अगले कुशन पर आते हैं, सभी स्कूल में, सभी स्कूल से मून पढ़ने वाले और स् चात्रों की आवसत संख्या के बीच अंतर क्या है, सभी स्कूल से, पूरे पांचों से, कौन से मून पढ़ने वाले, तो मून पढ़ने वाले कितने थे, 1090, यही तो था, क्या calculate किये थे हम लो, मून पढ़ने वाले 1090, ठीक है, तो इसका पूरा 1090 है, अब बोला है, इस चात्रों की आवसत संख्या के बीच अंतर क्या है, अच्छा, तो अब स्पून वाला क्या है, स्पून में कितना था, 945, ठीक है, यह था, यह ध्यान रखना, तो इनका टोटल 945 है, इनका टोटल 1090 है, लेकिन आप से पूछ रहा है, सभी स्कूल में मून पढ़ने वाले, और स्पून पढ़ने वाले चात्रों की आवसत संख्या के बीच अंतर क्या है, तो देखो इसका आवसत निकालोगे, इसका आवसत कितना होगा, 1090 का, आवसत निकालोगे कितने स्कूल है, 2245, तो इसका आवसत कितना हैगा, 1090 का, इसका आवसत कितना हैगा, 5 दुनी 10, ठीक और 18,95, 208 तो 218 इसका आउसद आएगा और 945 का आउसद कितना आएगा तो इसका आएगा 5 एकम 5 4, 5, 8, 40, 5, 9, 45 मतलब 189 इसका आउसद आएगा इन आउसद के बीच का अंतर कितना होगा तो 218 माइनस 189 कितना हो जाएगा 998 और यह 2 29 का अंतर आएगा 29 आपका B आपका correct हो जाएगा ठीक है 218 और 189 इनका average आया है उसके बीच का अंतर पूछा है आपसे question में 29 आपका correct होगा अगला question सभी स्कूल से gravity और moon पढ़ने वाले छात्रों की कुल संख्या का अनुपात क्या है सभी स्कूल से gravity और moon पढ़ने वाले छात्रों के कुल संख्या का अनुपात क्या है तो सभी स्कूल के gravity पढ़ने वाले कितने थे 1040 हमने पहले ही निकाल लिया था और किसका पूछा है moon का पूछा है तो 1090 इनके बीच का अनुपात पूछ रहा है आपसे तो अनुपात कितना हो जाएगा बताओ तो थोड़ा यही तो होगा अब उसके बाद तो कटेगा नहीं 104 और 109 104 और 109 यही अनुपात होगा option A correct हो जाएगा हाँ यह last class है ठीक अब इसी में एक missing वाला question भी देखेंगे हम लोग अब ही आजाओ सभी विद्याले के कुल छात्रों में से लगभग कितने प्रतिसा छात्र स्पून पढ़ते हैं पूरे विद्याले में यह ध्यान देखना सभी विद्याले में सभी विद्याले के कुल छात्रों में से लगभग कितने प्रतिसा चास्ट पूर पढ़ते हैं अब सभी विद्धविय की प्ल चातर मतलब इसके भी चातरा सभी में से इस पूर पढ़ने वालों की संख्या कितना पर्षनट है बताईए इसका अंसर बताईए क्या होगा अबी होगा इसका अंसर 32 है देखो इस पून पढ़ने वाले कितने थे ये वाला 945 तो 945 जो होगा इसका किसमे परसेंटेज बताना है इन टूटल में तो इसका कितना आमने निकाला था 900 निकाला था इसका 1040 इसका 1090 इसका 945 और इसका 400 इसको एड़ कर दो कितना आ जाएगा इसको एड़ कर दो कितना जाएगा 5 यहां होगा और यहां 943 तेरा चार 945 तेरा नौचार तेरा और तेरा और चार सोला एक सत बस और कुछ है इसमें यही तो था 4, 3, 7, 5 चलो देखते हैं तो यह आपका 5 यहां हो गया और यह 945 है और नौचार तेरा हो गया तेरा और चार सत्रा हो गया साथ यहां हो जाएगा और नौच दस एक तिरालिस पचात्तर ठीक है चार तीन साथ पांच आपका करेट हो जाएगा अब इसमें क्या है आपसे पूछा है कि इसका यह कितना परसेंट होगा तो सो 945 तेरालिस पचात्तर ठीक है इंट्टू कितना कर दोंहंटर कर दो अब इसे काटो कितने के एक प्रोक्स अंसराएगा यह किसни के प्रोक्स अंसराएगा अपका यह आपका आयेगा 22% के एप्रॉक्स 22 और 23 दोनों हैं तो आप तो इसको पूरा करना पड़ेगा 22 होगा या 23 होगा जल्दी से बताओ 22 होगा या 23 होगा क्योंकि ये एप्रॉक्स में आंसर आएगा अब इसे इधर से काटते हो वो तो पांच, अठे, चाल्रीश तीन, पांच सते, पांच, तीन दो, पच्वण, पच्चीस 845 और हन्रेड और ये पांच, एककाम, पांच, तीन ठीके और ये पांच सते, कांच, थीस 25, 25, 175 होगा ये 20 हो जाएगा और पांचो को बिश चार यह वाईए हो जाएगा एक सोपचतर तो अनड़ प्रोक्स को काटो ओगे तो 21 पॉइंट एक एककिस पॉइंट-छे आएगा न तो 21 कुछ आएगा एक किस पॉइंट इसको लेंगे 22 को लेंगे 21 को नहीं लेंगे कितना आस पास देखा है ठीक है कितना आस-पास रखा है तो यह 22 हमारा आंसर हो जाएगा भी तो धिहान से कर लेना at least point के बाद दो प्लेस तो जरूर निकालना है यह क्या इहां slow चलना है क्या हिस Day का कि चलो आगे बढगते हैं है है इस इधा1 अचमरें से इसकट इसका इसका अंसर है इसका क्या होगा यह आपका मैं अप्वाल तो फूरा फॉरा मैच का पूरा दिया हुए इसमें क्या है यह थोड़ा नया टाइप के इसमें कुछ जगा ब्लैंक है ठीक है इस ब्लैंक को भी आपको निकालना है इसमें खिलाडी के नाम दिया है पुजारा धमन कोली रहाने जडेजा यहां कुल स्कोर इन सब का मैच वन में दिया इन्हें इतना बनाया है इन्होंने इतना इ करने के लिए तो इससे आपको सौधान रहना है कि कैसे इसको को करना है कि हाँ हाँ चेंज हो गया अब डियाई दूसरा आ गया है कि दिख रहा है सभी को अभी दिख रहा है देखो इसमें बोला यदि मैच टू में धवन द्वारा बनाये गए रन 90 है और मैच चार में पुजारा द्वारा बनाये गए रन 110 है तो सभी चार मैचों में रहाने ने कितने रन बनाए अब रहाने का पूछ रहा है चार मैचों में कितने रन बनाए टोटल पूछ रहा है यहां ब्लैंक है तो इसका ब्लैंक वाला निकालना पड़ेगा उसके लिए हमें क्या दिया है उसके लिए मैच दो में धवन द्वारा कितने रन बनाए गए है, 90 रन बनाए गए है तो 90 द्म द्लारा यहां कितने बनाए गए 90 रन बनाए गए और किसके द्वारा मैच4 में पुजारह द्वारा बनाए गय Será 110 यहांब बनाए गया है फुजारह द्वारा एक सोदस ठीक है, अगर यह 110 हो गया तो हमें यह पता चल जाएगा जनरल सी बात है अगर यह 110 है तो यह पता चल जाएगा क्योंकि हमें टूटल पता है 440 है ठीक है तो अगर इनको जोड लें तो 110 प्लस 60 कितना हो जाएगा यहां 60, 60, 120 120 और 120 कितना हो जाएगा 240 ठीक है यह पता करना है और यह टूटल 440 है ठीक है तो 440 में से 350 को घटा देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा 9, 5, 14, 90 बचेगा कितना बचेगा 90 बचेगा तो यहां क्या होगा 90 होगा क्यूं क्या हो गया सामने से अभी बता हो यह 90 होगा कि नहीं होगा ठीक यह हो गया 90 यहां 90 फिल कर दिये जब यह 90 हो गया तो अब एक चीज और ध्यान दो और कहा से हमारा निकल सकता है और एक चीज यहां से यह निकल सकता है कि जैसे आपका यह 90 हुआ ठीक ये 110 हो गया यह 90 हो गया यहां आपका क्या था यहां 90 पहले ही बोल दिया गया है कि 90 इसने बनाया है अगर 90 इसने बनाया है तो यह भी हमारा फिल इंदा ब्लैंक से निकलाएगा आराम से वो कैसे निकलाएगा देखो, सबको जोड़ दो कितना हो जाएगा? 0, 0, 0, 2 ठीक है, तो 2 आपका last में होगा 9, 5 14, 14, 14 और 8 8, 4, 12, 22 22, 24, 26 262 होगा 262 में ठीक है 318 में से घटा देना तभी हम यह वाला मिलेगा आपका तो कितना हो जाएगा? 6 यहां हो जाएगा और यहां कितना होगा? 6, 5, 11 हो जाएगा तो 56 आपका यहां से आजाएगा तो यहां पर क्या फिल कर दोगे? 56 फिल कर दोगे अब देखो, रहाणे का पूरा फिल हो गया 50, 56, 74, 90 जोड़ो कितना होगा? 6, 4, 10 0, carry 1 9, 7, 16 16 और 5 21, 21 और 5 26, 27 270 आपका यहां पर इसका टोटल आ जाएगा तो 270 रन होगा, option D correct होगा क्यों? समझ में आया? देखो, यहां पर 110 रन पहले दे दिया, यह 90 पहले दे दिया तो यहां से मैंने यह निकाल लिया क्योंकि इसमें 440 से एक ही खाली जाएगा, यह तो भरी गया क्योंकि कुश्चन में दे दिया तो यह 90 आ गया, जब यह 90 आ गया तो अब यह खाली है, क्योंकि इसका टोटल भी तो यहां खाली है तो यह खाली है, तो इसका यह वाला भर गया था कुश्चन में दे दिया था 90 बे तो इन सब को प्लस किया तो आया मेरा कितना 262 तो 318 में से 262 घरदा दिये थे हैं 56 आ गया तो अब यह पूरा आ गया तो अब यहां हम कैलकुलेट करके लिख सकते हैं ठीक है तो 270 हो जाएगा अब आते हैं अब ही देखो और क्या कैस फिलिंदा व्लेंक्स में निकाल सकते हो एक ही बार निकाल लो आगे जो भी कुश्ण पूछेगा देख लिया जाएगा जैसे देखो यह पूरा निकल गया है अब यह पूरा निकल गया आपका तो अगर बात करें हम लोग इसकी हाँ अभी यह 56 हो गया यह 74 हो गया यह आपका निकल चुका है और किसमें हम लोग कुछ निकाल सकते हैं हाँ इस इस प्लेस को निकाल सकते हैं देखो यह 40 है 40 है 40 है 60 है यहां 160 टूटल दिया है तो 40 चालिस असी असी और 60 आठच्छे चौदर 140 तो 160 में से 140 घटा दोगे तो कितना बचेगा 20 बचेगा तो यहां पर हम 20 फिल कर देंगे जो जो ब्लैंक है उसको हम भर दे रहा है आगे हो सकता है इसकी ज़रूरत पड़े तो यहां 20 हो गया अब 20 यह हो गया तो यह भर सकते हैं ब्लैंक आराम से क्यों देखो 140 और 20 160 प्लस 74 कितना हो जाएगा 4 यह 7 6 13 और 234 आगया और 274 यहां दिया है तो यह कैसे पता चल जाएगा 274 में से 234 को माइनस कर दो 0 7 में से 3 जाएगा 40 तो यहां आ जाएगा 40 यहां भर देते हैं हम लोग 40 ठीक है यह भी फूल हो गया पूरा यह भी फूल हो गया है ठीक अभी टोटल इधर वाले पर मत जाओ मैं नहीं है आकड़ा यह होगा तो उधर भी आपका पता चल जाएगा देखो 80 और 40 8 4 12 120 और 120 कितना हो जाएगा 240 240 को कितने में से घटा दोगे 260 में से घटा देंगे तो यहां 6 में से 4 जाएगा 220 तो 20 आया तो वह 20 कहां हो जाएगा यहां हो जाएगा ठीक है अब यह भी फिल हो गया यह फिल हो गया तो आपका यह भी फिल हो जाएगा क्यूं आराम से हो जाएगा देखो 40, 50, 90 9, 8 117 117 117, 118, 90 ठीक है यहाँ पर देखो कितना हो गया 100 हो गया, 90, 190 आपका यहाँ हो गया 190 हो गया 268 ही है, इसमें से माइनस कर दो तो कितना हो जाएगा, 8 यहाँ से हो जाएगा, और 9, 11, 16, 78 आपका यहाँ हो जाएगा, तो 78 आपका क्या हो जाएगा, पुजारा द्वारा हो जाएगा सब फिल हो गया, अब इस चार्ट में हाँ, धमन 270 ठीक, यहाँ पर तो अब इसको भी निकाल सकते हो, 6, 4, 10 90, ठीक है, 190 190 और 80 कितना हो जाएगा 270, ठीक है, जाएग सी बात है यह भी आजाएगा 270 यह सब हो गया, पूरा पूरा चार्ट हमने क्या कर दिया, फिल कर दिया जैसे ही दो डाटा आपके क्वेश्चन में दिया, उसी के हल्फ से हमने पूरा चार्ट फिल कर दिया, अब अगले कुश्चन पर आते है अगला कुश्चन अमारा जो भी बोले हम पिछले चार्ट से देख लेंगे अगर 4 मैचों में धवन द्वारा आउसत रन 67.5 है तो रहाडे मैच 2 में कितने रन बनाएगा अब कुछ नहीं, इस कुश्चन को देखो, चायना देखो रहाडे मैच 2 में कितना रन बनाया है? 56 रन बनाया है, तो आंसर कितना हो जाएगा 56 हो जाएगा, ठीक है आंसर कितना हो जाएगा, 56 हो जाएगा अब इसमें ये question में दिया काईगा सर जी ये question में ये क्यों दे दिया देखो अलाग अलाग हो सकता है तुम एक ही साथ न निकालो यहां पर आओगे तो 67.5 ठीक है कितने लोग मैच खेलना है चार मैच खोलना है तो रहाने का total निकलाएगा ना रहाने का average दिया है कितना दिया मैच 2 में कितने रन बनाए अगर ये 270 होगा तो यहां निकालोगे यहां निकल जाएगा तो आपका यह वाला निकल जाएगा तो बात वही पड़ी जैसे हम लोगों ने इधर निकाल दिया था जब पहले से निकाले हैं तो answer क्या होगा C होगा ठीक अगला question देख लो बोला म मैच 1 में धवन कोहली और रहाणे ने एक साथ मिलकर कितने रन बनाए मैच 1 में धवन और कोहली और रहाणे मैच 1 में देखो कौन-कौन है धवन, कोहली और रहाणे मैच 1 में कितने रन बनाए दोनों सभी लोग मिलके धवन, कोहली और रहाणे तो 50 और 20, 70 और 70 और 8, 8, 7, 15, 150 बहुत ही बढ़िया तो answer क्या हो जाएगा इसमें 150 हो जाएगा देखे एक जगा हमने table को फिल कर लिया तो इससे आसान कुछ है नहीं अब देखो, मैच 1 में पुजारा द्वारा बनाए गए रन नहीं question नहीं change होगा, देखो chances यहीं होता है कि हर में question change कर दे तब तो यार बहुत लंबा हो जाएगा, हर में नया table दे तब तो आपको बहुत time taking हो जाएगा लेकिन 100% नहीं मैं का सकता हूँ कि हर में नया table हो, लेकिन इतना ध्यान रखो 90% यहीं chances है कि एक ही table से आपके 5 question बनेंगे ठीक है, जो थोड़ा सटफ करना चाहेगा तभी सभी के लिए अलग-अलग table करेगा अब देखो, मैच एक में पुजारा द्वारा बनाए गए रन, मैच एक में धवन द्वारा बनाए गए रन के कुल रनों का कितना प्रतिसत है हाँ, इसका अंसर बताओ, मैच एक में पुजारा द्वारा बनाए गए रन, मैच एक में धवन द्वारा बनाए गए कुल रनों का कितना प्रतिसत है इसका अंसर बताइए क्या होगा, आसान सा है पूरा सब पहले ही निकाल चुके हो, इसका अंसर बता दो क्या होगा अरे देखो कितना था पीछे चले जाओ अब मुझे पीछे ले जाना पड़ाओ मैच एक में किसका पूछा है याँ मै गुरि पुजारा का और धmentation का पर सेंटेज पूछा है पूजारा का कितना है 78 है अध्वन का कितना है 80 है यही तो परसेंटेज पूछा आपका कितना हो जाएगा यह 00 यहां से केंसिल हो जाएगा यह आपका कितना परसेंट आज जाएगा यह 97 परसेंट क्या है एप्रॉक्स होगा देखो 97.57 क्योंकि यहीं पे हैं एक ही है 97-98 तो ऐसा दिया नहीं है सीधे 97 होगा 96 नहीं 97 होगा सही से देखो 97.5 आएगा 78 अपन 80 होगा ना इसका 78 है इसका 80 एंटू 100 करो ठीक है यहां से काटो हाँ सलेबस में तो यहीं लिखा है कि प्रतेक से 5 कोश्चन आएगा तो यहां 97.5 आपका परसेंट हो जाएगा अगला देख लो मैच 3 में कोहली द्वारा बनाए गए रनो और मैच 4 में जडेजा द्वारा बनाए गए रनो का अनुपाद ग्याद कीजिए मैच 3 में कोहली द्वारा कितना रन बनाए गया है 40 रन बनाए गया है और मैच 4 में जडेजा द्वारा कितना रन बनाए गया है मैच 4 में जडेजा द्वारा 60 रन बनाए गया है यही तो तो यह इसका अनुपाद कितना होगा दुदूनी 4 दो 3 यही तो होगा मैं इस तीन में कॉली द्वारा अच्छा मैंने ध्वन का ले लिया मैंने ध्वन का ले लिया ठीक है तो यह रहा कॉली कॉली वाला यहां पर क्या होगा यह फिल इंदा ब्लेंक्स वाला पूछा है तो यहां पर कितना था कॉली का याद है किसी को कॉली का कितना था 20 30 зовут 060 का रिस्इम पुछाए यह तो मैं पोला कि मैच 3 में कॉली कार शालीस है और यहां पर कितना इसका मैं सब्लमें रहाणे का पूछा था खीसका पूछा था कि मैच 3 में यहां पर आपका कितना गली से मैच 3 में कोली का बनाया गया 40 है और मैच 4 में जड़ेज़ा दोरा बनाया गया कितना है 60 है 40 और 60 का है सही तो है तभी भी तू अहीं आया आंसर तू अहीं आया मैबस उपर नीचे कर दिया था दो रेसियो तीन ही होगा अगला कोश्चन आजाओ सब्सक्राइं ठीक है तो यह आपका क्या हुआ विसाल अच्छा कोली तो कॉली है अच्छा तुम दिल पे ले गए ठीक यह आपके क्या हुए यह आपके जनरल से क्यौश्चयन हो ए टेबुलर के अब टेबुलर पर आपको ज्यादे मेंनत नहीं करना जैसा मैंने कहा कि आप एक कोश्चन रोज प्रेक्टिस करते जाओ फिलर वाला जरूर प्रेक्टिस कर लेना तफ बनाने के लिए एक्जाम में हो सबता है फिलर से रिलेटेड कोश्चन आए टेबुलर में लेकिन चांसे बहुत कम हैं मुझे जहां तक लगता है ल चालकुलेटिव जरूर होगा थासर सीलोगिजम झालकुलेटिव जरूर थासर सीलोगिजम झाल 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 झाल